मेडिकल चौक से अजनी की तरफ जा रहे एक मिनी वाहन से सात लोहे के बड़े बड़े पतरे फिसल कर सड़क पर धड़ाम से नीचे गिर गए। इस घटना से कोई भी जीवित हानि नहीं हुई, लेकिन इस तरह वस्तु फिसलना राहगीरों और यातायात के लिए खतरे की घंटी बजने जैसी है। पेश है हमारे संवाददाता संजय मिरे की आंखों देखी मेडिकल चौक से।
nagpur एक ऐसा शहर है जो कई कारणों से प्रसिद्ध है। शहर के नागरिकों की वाहन सड़क दुर्घटना में मृत्यु होती है। शहर में एक तरफ corona से मृत्यु हो रही है तो वहीं कई लोगों की मौतें सड़क दुर्घटना में भी हो रही है। कभी-कभी दुर्घटनाएं अलग-अलग प्रकार से होती है। वाहन चालकों ने खुद वाहन चलाते समय खुद की हिफाजत करते हुए और दूसरों को बचाते समय पूरी सावधानी के साथ सड़क पर वाहन चलाएं, वरना शहर की सड़कों की यातायात तेज रफ्तार से दौड़ रहे ये वाहन या फिर किसी टीम के सात पत्रों से जाने वाली ये वाहन, इनसे भी दुर्घटना हो सकती है। कोई अपाहिज हो सकता था। अगर ये सात लोहे के पतरे वाहनों से समय से पहले फिसल कर गिर जाते तो मेडिकल चौक में बहुत बड़ी दुर्घटना हो सकती थी, लेकिन ऊपर वाले का शुक्र है जो बड़ी दुर्घटना नहीं हुई। किंतु हम आपको बता दें कि ये मिनी वाहन टॉप पर सात लोहे के पतरे टीन के बांधकर मेडिकल चौक से अजनी की ओर जा रहा था। सड़क पर बाकी वाहन भी दौड़ रहे थे, कोई आगे तो कोई पीछे वाहन चलाते हुए जा रहे थे। तभी कुछ समझने से पहले ही सभी सात तीन एक के पीछे एक धड़ाम से सड़क पर आ गिरे। जब ये हादसा हो रहा था तभी अगल-बगल से वाहन भी चल रहे थे, लेकिन कोई भी दुर्घटना नहीं हुई। लेकिन अगर इस वाहन के आगे कोई वाहन आ जाता तो ऊपर से फिसल कर टीन उस वाहन चालकों को एक तो अपाहिज कर देता था या मौत भी देता था। हर कोई रोड टैक्स देता है, लेकिन वाहन चालक ने अपना ध्यान इस ओर देना चाहिए ताकि कोई घटना ना हो। वाहन पर टीन के सात पतरे यदि किसी वाहन चालक पर गिर जाते तो सोचो कितना भयावह मंजर होता। इस घटना से ये सीख ले सकते हैं कि हर छोटे बड़े वाहन जब भी किसी वस्तु को लेकर सड़क से दौड़ रही होंगी तो उन वस्तुओं को क्या ठीक से बांधा गया है या नहीं, इस ओर जरूर ध्यान देना चाहिए।